हेलो एवरीवन, मैं फिर आ गई हूँ आप सभी के लिए हल्का फुल्का स्नैक्स की रेसिपी लेकर, जो हम एक बार बनाकर महीनों तक खा सकते हैं और बच्चों का पसंदीदा पोलो रिंग फ्राइम और हम बड़े लोगों का भी जो बचपन की दिन ताज़ा कर दे। तो चलिए ले लेते हैं हम फटाफट दो आलू। हमने यहाँ दो आलू लिए हैं, वो भी कच्चे। तो कच्चे आलू लेने हैं और कच्चे आलू से ही हम ये फ्राइम बनाएंगे जिस जो सबको बहुत ज़्यादा पसंद भी आएंगे। तो चलिए आलू को सबसे पहले छील लेते हैं। जो इसका छिलका है वो हमें निकालना है। तो मैंने यहाँ दो ही आलू लिए हैं, आप यहाँ आलू की मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। और छीलने के बाद इसे हमें पानी में डाल देना है क्योंकि आलू बहुत जल्दी लाल व काले हो जाते हैं। तो अब क्या करेंगे, इसके छोटे-छोटे से हमें टुकड़े करने हैं। तो जितना हम इसका बारीक टुकड़ा करेंगे उतना हमें बनाने में आसानी रहेगी। तो मैंने यहाँ इसके छोटे-छोटे से टुकड़े कर लिए हैं। दो ही आलू से आज हम फ्राइम बनाएंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बहुत ही कुरकुरे भी बनते हैं। तो देखिए हमने सबको ना छील लिया है और क्या करना है, इसको दो तीन बार अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे। धुंधला पानी था तो दो तीन बार अच्छे से वॉश करके बनाएंगे हम। अब हमने इसको दो तीन बार अच्छे से धो लिया है और अब कटोरी लेंगे और उस कटोरी में इन आलू को हम डालेंगे। तो हमने कटोरी यहाँ इसलिए ली है कि नाप के लिए हमें बिल्कुल सही लगे, तो हम यहाँ कटोरी के हिसाब से इसमें चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ देखिए एक कटोरी से थोड़ा सा कम है, तो इसी के हिसाब से इसमें हम मसाले वगैरह डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर अब हमने लिया है पानी, दो कटोरी हमने यहाँ पानी लिया है आलू के हिसाब से, और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। और नमक डालकर हल्का सा उबाल आ जाए तो इसमें फिर हम आलू डाल देंगे। और अब इसको आलू को हम उबाल आने तक पकाएंगे जब तक आलू हमारे सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो देखिए यहाँ पर आलू हमारे काफ़ी अच्छे से ना सॉफ्ट हो चुके हैं, थोड़े थोड़े से गल भी गए हैं। तो आप यहाँ अच्छे से इसे मैश भी कर सकते हैं। तो यहाँ हल्के हल्के से ये गल चुके हैं। तो यहाँ हम सूजी डाल देंगे इसमें। सूजी मैंने यहाँ पतली वाली ली है और सूजी की जो मात्रा है आलू से हमें आधी करनी है। तो आलू हमारा एक कटोरी था, थोड़ा सा कम था, तो सूजी की मात्रा को हमने आधा करना है आलू की मात्रा से। और अब इसे अच्छे से मिला लेना है, अच्छे से मिक्स करेंगे। सूजी ने पानी को पूरा सोख लिया है और उसके बाद मिक्स करने के बाद इसको हम ढक करना कुछ समय के लिए रख देंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे।
ताकि जितना भी कढ़ाई थोड़ी गर्म है उसमें सूजी अच्छे से फूल जाए, अच्छे से पक जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, सूजी हमारी अच्छे से हो चुकी है और कढ़ाई भी ठंडी हो चुकी है। तो इसको आप क्या करेंगे, एक बड़ा सा बाउल लेंगे और एक छन्नी लेंगे और छन्नी में इसे डालेंगे। तो मैंने यहाँ इसको दो भाग में डिवाइड किया है क्योंकि छन्नी मेरी छोटी है, इसलिए मैं इसको दो बार करूँगी। तो देखिए हमने इसमें आलू डाले थे, तो आलू के थोड़े बहुत पीस रह जाते हैं तो हमारे फ्राई बन नहीं पाएंगे, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, मिक्सी जार का हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं और ना ही हम यहाँ कोई मशीन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, गिलास से, कटोरी से, जिससे भी आपको ठीक लगे अच्छे से इसे मसल लेंगे। छन्नी में रख के ही मसलेंगे, जो अच्छे से मसल कर नीचे की तरफ आ जाएगा उसका इस्तेमाल हम करेंगे। ये देखिए इसमें एक भी लम्स पे गुठली नहीं रहती है और फ्राई हमारे फटेंगे भी नहीं, अच्छे से बनेंगे। तो सभी को ऐसे करके हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए अब दूसरा भी हम कर लेते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो मिक्सी जार में डालकर इसे पीस सकते हैं, पर मैं यहाँ मिक्सी जार इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो देखिए हमने सबको कर लिया है और अब क्या करेंगे, इसे एक बार हाथों से अच्छे से मसल लेंगे, बिल्कुल समूथली सा कर लेंगे। जितना हम इसे समूथली सा करेंगे उतना ही हमारे फ्राइम चिप्स अच्छे से बनेंगे। तो अब एक पोलोथीन ले लेनी है आपको और क्या करना है, इसको छोटे छोटे से पीस लेने हैं क्योंकि फ्राइम हमको छोटे छोटे बना रहे हैं हम। तो आज हम जो बना रहे हैं स्मॉल पोलो फ्राइम बना रहे हैं जो बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। तो मैंने इसको छोटे छोटे से भाग में कर लिया है और अब इसको क्या करेंगे, अच्छे से उंगलियों की सहायता से, हथेली की सहायता से इसे हम बड़ा सा कर लेंगे और रोल कर देंगे। इसमें थोड़ा समय लगता है, तो अगर आप पहली बार ट्राई कर रहे हैं तो थोड़ा सा ही ट्राई कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से कर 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 आपको सभी को रेडी करना है। और जो किनारे का पार्ट होता है जहाँ हम ज्वाइंट करते हैं उसको अच्छे से पैक कर लेंगे, नहीं तो तलते समय वो खुल जाएगा। तो वहाँ अच्छे से पैक कीजिएगा तो बिल्कुल भी ये खुलेगा नहीं। तो देखिए हमने सबको तैयार कर लिया है और अब इसको सूखने का इंतज़ार करते हैं। जब ये सूख जाएगा फिर हम आपको दिखाते हैं और फिर हम आपको तल के भी दिखाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ कुछ हमने मोटे मोटे बनाए थे, यानी कि बड़े बड़े बनाए थे, और कुछ हमने छोटे छोटे बनाए थे। तो देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं, बिल्कुल लग रहे हैं जैसे मार्केट जैसे हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब ये देखिए मैं इसको थाली में ले आई हूँ। तो अब क्या करेंगे, हम इसको आपको तल के दिखाते हैं। और ये हो गए हैं पूरे सूख कर रेडी। इसकी आवाज़ से ही आपको पता लग रहा होगा कि अच्छे से ये तैयार हो चुका है।
और बिल्कुल गोल गोल रिंग जैसे बने हैं। तो चलिए अब हम तल लेते हैं फटाफट। तेल जो है वो गर्म होना चाहिए, लेकिन ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि आलू भी गिरा है इसमें, तुरंत लाल हो जाएगा। तो तेल मीडियम फ्लेम में गर्म होना चाहिए, उसके बाद इसको आप लो कर दीजिएगा। जब इसको हम डालेंगे तो तेल काफ़ी गर्म है। तो देखिए बिल्कुल फूल कर ऊपर की तरफ आ गए हैं, आपको दिख भी रहा होगा। तो ये हो गए हैं हमारे आलू के फ्राइम रेडी, जिसमें हमने सूजी का इस्तेमाल किया है। तो आप इसे घर में बना सकते हैं और बच्चों को बेहद पसंद आएगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।